Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. Hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपना खूब अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बन रहे हैं चाउमीन, मेरे बेटे की फेवरेट, वैसे तो ये सबकी फेवरेट है। तो ये सुबह मैंने सोचा कि आज उसके लिए मैं चाउमीन बना देती हूँ, क्योंकि उसको ये सब चीज़ें अगर देना तो टिफ़िन बॉक्स बिल्कुल खाली होकर आती है। ये हो गया, फिर सैंडविच हो गया, ये सारी चीज़ें उसे पसंद आती हैं। तो ये सारी चीज़ें चीज़ें तो I hope सभी को पसंद आती होंगी। और ये देखिए अभी ये पूरी तरह से एक्चुअली तैयार हो गया है। शुरू से मैंने कैमरा सेट नहीं किया था क्योंकि बहुत ही हार्डीनेस हो गई थी ना, सुबह सुबह हो जाती है ऐसे बच्चों के साथ, तो उसको तैयार करना होता है, ब्रश व्रश कराना होता है, सब कुछ देखना होता है, इसी वजह से थोड़ा सा कैमरा सेट करने में ना थोड़ी सी हड़बड़ी सी हो जाती है। तो सबसे पहले नॉर्मली जैसे चाउमीन को हम लोग बॉइलिंग वाटर में बॉईल करते हैं, सिंपल सा, बस वैसे ही बॉईल कर दिया, सेवेंटी परसेंट तक हो गई थी कुक। फिर मैंने क्या किया, इसमें लंबे लंबे गाजर छोटे ही साइज़ में बिल्कुल पतले पतले से काटे थे, और बीन्स मैंने नहीं दिया है इसमें, हाँ बीन्स डाला है, सॉरी बीन्स डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं, बस दो ही बीन्स डाले हैं। थोड़ा सा गाजर, कैप्सिकम मेरे पास नहीं था तो देने से अच्छा ही लगेगा, और प्याज डाला है, बस उसको अच्छे से ना मैंने फ्राई कर लिया था, थोड़ा सा स्टर फ्राई, और उसके बाद ही जो है चाउमीन को इसमें डाल दिया, और उसमें टोमेटो सॉस और थोड़ा सा ही मैंने इसमें डाला है आ, सोया सॉस और हल्का सा विनीगर। तो सब्जियाँ जो है हाई फ्लेम पे मैंने कुक की थी, तो ज़्यादा देर तो सब्जियों को भूनना नहीं होता है, आ, नहीं तो फिर सब्जियाँ बिल्कुल भी अगर लो फ्लेम पे करेंगे तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी खाने में, क्रंची नहीं रहेगा। और ये देखिए बन के तैयार हो चुके, बिल्कुल सिंपल सी मेरी ये चाउमीन, और मुझे बिल्कुल सिंपल वाली ही अच्छी लगती है, घर की बनी हुई। वो जो बाज़ार से हम लोग लाते हैं ख़रीद के, बीच बीच में इतना ज़्यादा वो लोग सॉस वगैरह और पता नहीं क्या क्या डालते हैं ना, मुझे खा के ना मुझे तबीयत ख़राब सी होती लगने लगती है। तो ये घर का ही मुझे बेस्ट लगता है। तो ये देखिए देखने में कैसी लग रही है, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, मैं आपको नज़दीक से भी दिखा रही हूँ। और कुछ मैं उसको अभी दे दूँगी, थोड़ा सा वो खा के जाएगा। वैसे तो वो कुछ खाता नहीं है जनरली, अगर रोटी बनाई जाए तो वो बिल्कुल भी मुंह में नहीं डालता है, एक निवाला बस। और अगर ये सब दी जाए ना तो फिर मांग मांग के, और तो कुछ कहने ही नहीं है ना। तो डेली तो ये सब चीज़ नहीं दे सकते हैं, लेकिन कभी कभार ठीक है, मतलब हफ्ते में एक दिन तो चलता ही है, है ना।
तो देखिए इस तरह से कुछ देखने में लग रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी हुई थी। ये देखिए नज़दीक से दिखा रही हूँ, लग रही है ना यम्मी। और टोमेटो सॉस मैंने बहुत ज़्यादा भी नहीं डाला है, बिल्कुल हल्का सा, लेकिन टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं आएगा। मैं सबको पसंद आया था ये चाउमीन घर पे। और जो भी बचा हुआ था उसको मैं अभी कटोरी में निकाल के रख रही हूँ ताकि मैं मेरे हस्बैंड को टिफ़िन में भी दे दूँ और मैं शाम के लिए अगर बेटा मेरा खाएगा तो मैं वहाँ से थोड़ा बहुत बचा लूँगी। और मैं तो बस थोड़ा सा ही हल्का सा बस टेस्ट करूँगी। तो अभी मैं ना ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कम कर दी हूँ खाने में। <laughs> अभी थोड़ा सा वेट की तरफ मेरा ध्यान है, वेट कम करना है मुझे। और ये देखिए बहुत ज़्यादा वेट नहीं है, वही दो से तीन के जी ही थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा है, बस उसी को कम करने की कोशिश है अभी। तो आई होप जल्दी से कम हो जाएगा वेट। और ये देखिए अभी फ़िश फ्राई मैं कर रही हूँ और ये बिल्कुल छोटी वाली जो फ़िश आती है ना, वही वाली है ये देखिए। और ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इस तरह से आप पहले एक बार फ्राई कर लीजिएगा। ये देखिए साइज़ अच्छे से धोकर मैंने ना नमक हल्दी के साथ ये देखिए मैरिनेट करके रख दिया था। अब एक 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 बार में चार पांच आ जा रही है कढ़ाई में आराम से। अगर आपकी जो है फ्लैट वाली है कढ़ाई तब तो आराम से आपका एक ही बार में सारा लॉट आराम से भुन जाएगा। और जितना मेरा आ रहा था बस उतना ही मैं डाल रही थी, ज़्यादा डाल दूँगी एक ही बार में ना तो लग जाएगा फ़िश, एक दूसरे के साथ चिपक जाएगा। और उधर डाइनिंग हॉल में फ़ैन चल रहा था, इसी वजह से मैंने डोर बंद कर दिया, आप देख रहे हो किचन का, ताकि हवा ना आए। हवा आने से क्या होती है ना, गैस का फ्लेम इधर उधर भागने लगता है फिर। और ये देखिए फ़िश भी मतलब एक दूसरे से बिल्कुल चिपक नहीं रही है, कितने आराम आराम से ये फ्राई हो रही है, देख सकते हो आप। और मसालों में ज़्यादा कुछ नहीं, मैं बस प्याज लहसुन टमाटर वगैरह नहीं डालूँगी, प्याज लहसुन और हल्का सा बस जीरा पाउडर धन और हल्दी पाउडर बस, और कुछ नहीं मसाले जाएंगे इसमें। बिल्कुल पतली सी ग्रेवी बनाऊंगी मैं इसकी। अच्छा, तो अभी मुझे इस फ़िश का नाम याद आया, ये है पार्शे फ़िश, पार्शे है ना। तो आप लोगों ने नाम सुना होगा पहले, जो बंगाली हैं उनको नाम पता होगा, जो ज़्यादातर फ़िश खाते हैं। तो ये पार्शे फ़िश मैंने इसके पहले बहुत बार बनाई है। ये ऐसे भी सिर्फ आप फ्राई करके भी बच्चों को दो ना तो वो लोग बहुत ही इंजॉय करके खाते हैं, ऐसे ही खा अच्छा लगता है खाने में। तो मैं तो इसको लंच के लिए बना रही हूँ, थोड़ी सी ग्रेवी में बनाऊँगी।
और ये देखिए यहाँ मैंने ऑनियन चॉप किए हैं, गार्लिक और थोड़े से हरी मिर्च। धनिया पत्ता मेरे पास ख़त्म हो गया था, अगर वो रहता तो मैं ज़रूर से ऐड करती। तो सबसे पहले तो मैंने जीरा डाला तेल में, थोड़ा सा वो भून गया, फिर मैंने इसमें कटे हुए प्याज को ऐड किया है। अब हल्का सा इसको बस भूनना है, ज़्यादा नहीं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हुए हैं तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की कंटेंट आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है ऑलरेडी, उन लोगों को बहुत बहुत thank you. Comment करने के लिए thank you जिन्होंने भी कमेंट किया, मुझे पढ़ के बहुत ही अच्छा लगा। आगे और भी अच्छे अच्छे कमेंट, प्यारे प्यारे से कमेंट चाहिए मुझे आपके, ताकि मुझे नेक्स्ट ब्लॉग के लिए मोटिवेशन मिले और आपके कमेंट से ही वो मुझे मिलेगा, क्योंकि मैं ना आपको देख पा रही हूँ ना मैं आपकी आवाज़ सुन पा रही हूँ। बस वही कमेंट ही है जिसके ज़रिए मैं समझ सकती हूँ कि हाँ आप लोग मतलब पसंद कर रहे हो या फिर मेरी वीडियो के लिए वेट कर रहे हो, तो वही देख के मुझे थोड़ा सा पता चलता है या फिर कोई कह सकते हैं कि मोटिवेशन मिलता है। तो ये देखिए, बात करते ही करते सारे मसाले, सॉरी मसाले तो भी नहीं डाली हूँ, बस प्याज, लहसुन और हरी मिर्च उसको डाल दिया है, अच्छे से उसको भून लिया है। अब एक एक करके मतलब एक जीरा पाउडर, धनिया, सॉरी बार बार मैं धनिया पाउडर क्यों बोल रही हूँ, मुँह में बैठ सा गया है, क्योंकि हर एक रेसिपी में धनिया पाउडर डलता है ना, तो फ़िश करी में तो धनिया पाउडर नहीं डलता, इसी वजह से आदत सी हो गई है। तो हल्दी पाउडर और जीरा पाउडर ही डालूँगी और कुछ नहीं मसाले इसमें जाएंगे। और ये घर का ही बना हुआ मेरा जीरा पाउडर है। और ठंड वगैरह तो बहुत अच्छी खासी लग रही है, मतलब पौने नौ, सुबह पौने नौ, साढ़े नौ बजे के बाद से ना मुझे बहुत ज़्यादा ही ठंड लगती है। उसके बाद में मैं कॉफ़ी बनाती हूँ, मतलब दस बजे के अराउंड कॉफ़ी चाहिए होता है थोड़ा थोड़ा सा ना शरीर में गर्माहट के लिए। तो उसके पहले तो सुबह में मॉर्निंग में मैं चाय बनाती हूँ, लेकिन अभी ना थोड़ा सा कॉफ़ी का नशा सा हो गया है, मतलब वो जब से लेने लगी हूँ ना तो मुझे अंदर से बहुत गर्माहट फील होती है, अच्छा लगता है। तो विंटर सीज़न के लिए तो कॉफ़ी बेस्ट है, जो कि चाय से हमें नहीं मिलता है, लेकिन हाँ ए, ए, सारे दिन में एक बार चाय तो मिलती मिल जाए तो मज़ा आ जाता है ना। ज़्यादा तो नहीं लेती मैं, हाफ़ कप के करीब। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं चेक कर रही हूँ कितना ग्रेवी इसमें चाहिए, क्योंकि ज़्यादा तो मुझे बनानी है नहीं। और उधर मैं दाल भी बना चुकी हूँ ऑलरेडी, और दाल की वीडियो मैंने शेयर नहीं की है। नॉर्मली मैं जैसे दाल बनाती हूँ मूंग मसूर अरहर की, वही दाल सिंपल सी बनाई हूँ। तो एक ही चीज़ बार बार क्या मैं आपको दिखाती रहूँ, इसी वजह से। तो पारसी फ़िश आज बहुत दिनों बाद आई थी, तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ।
और स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डाल दिया मैंने और पानी भी देखिए, अब इसी पानी में अच्छा से उबाल आ जाएगा। फिर मैं थोड़ा सा फ़िश इसमें डालूँगी और थोड़ा सा फ्राई किया हुआ फ़िश भी मैं रख दूँगी साइड में। तो जब इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए तभी इसमें फ़िश को डालें और उसके बाद आँच को लो मीडियम पे रख दें। अगर धनिया पत्ता है तो इसी स्टेज में आप डाल दीजिएगा, उससे और भी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। देखते ही देखते जो है टाइम हो जाता है बेटे के आने की, उसके पहले ही लंच वगैरह मैं बना के कंप्लीट कर देती हूँ। और ये देखिए एक एक करके मैं फ़िश डाल रही हूँ। और बिल्कुल अच्छा से एक उबाल आ चुका है फ़िश में। अभी थोड़ा सा फ़िश मैं रख दूँगी साइड में फ्राई किया हुआ, जिसको फ्राई खानी होगी वो खा लेगा और जिसको ग्रेवी वाली खानी होगी वो ग्रेवी वाली खा लेगा। तो बस अब बनने में ज़्यादा टाइम नहीं है, बस और पाँच मिनट में इसमें अच्छा सा उबाल आ जाएगा, ग्रेवी भी थोड़ी सी ठीक हो जाएगी, फिर मैं इसको उतार लूँगी गैस स्टोव से। और हाँ मैं बोल रही थी क्या कि बेटे के आने से पहले ही लंच वगैरह सब कंप्लीट हो जाती है मेरी, तो उसको ले लग जाती है तेज़ की भूख। ये देखिए अभी ये भी बन के हो गई है तैयार, और दाल वगैरह राइस वगैरह मेरे ऑलरेडी बन चुकी है। तो ये रही मेरी आज की रेसिपी। I hope कि आप सभी को बहुत ही पसंद आई होगी और ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब करके ही जाना मेरे इस चैनल को, यूँ ही ना चले जाना। और आदि फाइव प्लस का हो गया है, लेकिन उसका बचपना ना दिन के दिन बढ़ता ही जा रहा है। वो बाहर में औरों के सामने तो बहुत अच्छे से पेश आता है, लेकिन जैसे ही घर में आता है ना उसका बचपना स्टार्ट हो जाता है। ये आप देख सकते हो, घर आने के बाद उसका स्कूल ड्रेस से लेके सब कुछ वो कुछ खुद से नहीं करेगा, उसको सब कुछ कर देना पड़ता है। ये देखिए छोटे बच्चे की तरह कैसे कर रहा है, मुंह में उंगली डाल के। मैं उसको मना कर रही हूँ तो जो चीज़ मैं मना कर रही हूँ वही चीज़ वो बार बार करता है। क्या आपके बच्चे भी ऐसे ही करते हैं? आई आई होप कि नहीं करते होंगे, लेकिन आदि I hope कि ऐसे ही जो एक्टिविटी है वो करना बंद करे। अब वो बड़ा हो चुका है फाइव प्लस, तो बहुत ज़्यादा ही है, है ना। तो I hope कि जल्दी से वो ये सब चीज़ें सीख जाए, खुद से ड्रेस खोलना, एटलीस्ट पहनना, ये सारी चीज़ें। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए bye bye, love you all, tata.